हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे हो। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं कुछ cement wall putty craft, जो कि हमने कुछ पुरानी बोतल्स पर बनाया है और कुछ हमने पुराने तौलिया को यूज करके बनाया है। तो फ्रेंड देखिए, मैंने पुरानी बोतल ली है और पुरानी बोतल को मैंने पुट्टी डो से कुछ इस तरह से लपेट रही हूँ। जैसे कि हम रोटी बेलते हैं, इस तरह से हम पुरानी इस बोतल के ऊपर से सारा जो पुट्टी डो हमने बनाया है तो सारे को हम इसको कवर कर लेंगे। तो ये थोड़ा सा हम मोटी परत में रखेंगे ताकि जो हम इस पर कुछ और डिज़ाइन करेंगे तो वो बन पाए, इसलिए इसको मैं थोड़ा सा मोटा ही रखूँगी। और देखिए, ये जो मैंने पुट्टी डो बनाया है ये बिल्कुल ही आसान बन जाता है। इसमें मैंने पानी और थोड़ा सा फेविकोल मिलाया है और ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। तो देखिए, दूसरी बोतल को भी मैं पहली बोतल की तरह से ही पुट्टी डो की कुछ रोटियाँ बेल करके और इसको भी लपेट दूँगी और मैंने इसको देखिए पूरी तरह से कवर कर लिया है। तो ये मेरी दो बोतल तैयार हो गई हैं जो कि मैंने पुट्टी डो से तैयार की हैं। और ये है मेरे बेबी का शीपर, जो कि मैं इसमें छोटा सा planter बना रही हूँ। ये भी मैं पुट्टी डो से ही बना रही हूँ। पुट्टी डो का मैंने ये बारीक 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 सेल टाइप का बना लिया है और इसको मैं इस पर कुछ ऐसे पार्टीशन कर रही हूँ। और इसमें क्योंकि मुझे कलर ऐड करना है, तो देखिए जो हमने शुरू में बोतल पुट्टी डो से कवर की थी उसको थोड़ा सा हार्ड होने के बाद पानी से हम इसको चिकना कर देंगे ताकि ये देखने में खूबसूरत लगे और जो भी इसमें एजेस बने हैं तो ये सारे के सारे छुप जाए और ये बिल्कुल चिकनी और ब्लेंड हो जाए। और अब हम इस गीले पर ही ये जो मैंने ब्रश ले रखा था, मेरा पेंट वाला ब्रश है, उसी की सहायता से पीछे की साइड से हम इसमें कुछ गहरी गहरी लाइनें बना लेंगे ताकि जो भी ये हम planter तैयार कर रहे हैं ये बिल्कुल जैसे ऑनलाइन बिकने वाले हैं, जो कि मैंने अभी ऑनलाइन सर्च किया था तो ये 2000 की रेंज में मिल रहे हैं। तो ये 2000 वाले planter को हम घर पे देखिए पुरानी बोतल और पुट्टी डो से कितने आसानी से और कितने सस्ते में बना लेंगे, आप खुद ही देखिए। और ये देखिए इस तरह से मैंने इस पर सारे में लाइन गहरी गहरी कुछ लाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो ये सब होने के बाद ये कुछ ऐसा बन गया है। अब मैं इसको सूखने के लिए रख दूँगी। ये दूसरी वाली बोतल है हमारी, इसको भी हम पानी से चिकना कर लेंगे और इसको हम क्योंकि कलर से पेंट करेंगे इसलिए इसमें हम कुछ भी डिज़ाइन नहीं करेंगे। अब ये जो हमारी बोटल्स हैं ये सारी सूख गई हैं। सूखने के बाद इनको मैं वाइट पेंट से पेंट कर लूँगी। ये फेविक फेविक्रिल का कलर है और काफ़ी अच्छे ये कलर होते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको वाइट ही रखना है और इसमें मुझे कुछ भी नहीं करना, जैसे कि ये ऑनलाइन में मिलते हैं मुझे सेम वैसा ही इसको रखना है। तो इसलिए मैंने इसको वाइट कलर से पेंट कर लिया है। और बाकी की जो मेरी दो बोतल हैं और एक स्लीपर है, इन सबको भी मैं वाइट कलर से ही पेंट कर लूँगी। तो इस शीपर को मैं कलर ऐड करूँगी, इसमें मैं ब्लैक और येलो कलर डालूँगी। तो देखिए ये जो मैंने बीच में पार्टीशन किया था तो इसमें मैं नीचे में तो मैं ये इसका जो येलो कलर डाल रही हूँ और जो ये मैंने लाइनिंग बनाई है इसको मैं ब्लैक कलर से करूँगी और थोड़ा सा मैं ब्लैक कलर से इसमें डिज़ाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने सारा जो ये पार्टीशन किया हुआ है इसको मैंने येलो कलर से पेंट कर लिया है। और देखिए अब मैं इस पर ये जो बीच बीच में हमने लाइनें बना रखी है जिससे हमने इसको पार्ट किया हुआ है तो उनको मैं ब्लैक कलर से कर लूँगी और इसमें बीच में येलो कलर के ऊपर से मैं ब्लैक कलर से कुछ डिज़ाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने ये बस हल्का फुल्का सा डिज़ाइन इसमें ड्रॉ कर लिया है। तो देखिए एक लाइन में तो मैं कुछ इस तरह से डिज़ाइन बना रही हूँ और दूसरे में मैं ये डॉट डॉट करके बना रही हूँ। ये बिल्कुल सिंपल सा और एकदम इजी सा बनने वाले डिज़ाइन है, क्योंकि मुझे खुद ड्राइंग ज़्यादा अच्छे से नहीं आती है, इसलिए मैं सिंपल सा ही इसको रखूँगी। फ्रेंड आज ये जितने भी planter और ऑर्गेनाइज़र मैं बना रही हूँ ये वेस्ट मटेरियल से तो बन ही रहे हैं, लेकिन ये बन भी बहुत जल्दी जा रहे हैं। इसमें कुछ भी ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही है और ये मेरी पूरी ही वीडियो एकदम से तैयार हो गई थी। तो देखिए अब इसका ये फाइनल लुक। अब मेरी जो बोतल मैंने सूखने के लिए रखी थी उसको मैं डिज़ाइन बना लेती हूँ। तो देखिए मैंने ये पेपर पे कुछ इस तरह का कटिंग कर लिया है और अब मैं इससे अपनी बोतल के ऊपर से डिज़ाइन ड्रॉ करूँगी। मैं पहले पेंसिल से इसको ट्रेस कर लूँगी। तो इस तरह से मैंने पेंसिल से इससे ट्रेस कर लिया है और अब मैं ब्लैक कलर से इसको पेंट कर लूँगी। तो ये जो भी मैंने डिज़ाइन इस पर ड्रॉ किया है ये सब मैं ब्लैक कलर से भर दूँगी, क्योंकि इसके जो नीचे में मैंने वाइट कलर डाला था और ऊपर से जो मैं डिज़ाइन बना रही हूँ ये ब्लैक कलर से, तो यानी कि ये ब्लैक और वाइट का कॉम्बिनेशन बन रहा है। फ्रेंड अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं या मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। फ्रेंड अगर हम थोड़ी बहुत ये इस तरह की एक्टिविटी करते रहते हैं तो इससे हमारे पैसों की तो बचत होती ही है, हमारा घर भी सज जाता है और कम ही आइटम्स में हम अपने घर को ऑर्गेनाइज और खूबसूरत बना लेते हैं। तो इस तरह से हम हमें थोड़ा कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। सो फ्रेंड इस तरह से हम ये सारे जो मैंने डिज़ाइन ड्रॉ इस पर किया था पेंसिल से, ये सारा डिज़ाइन हम ब्लैक कलर से भर लेंगे। तो ब्लैक कलर से भरने के बाद हमारी बॉटल कुछ इस टाइप की दिख रही है। तो देखिए ये कलर कॉम्बिनेशन कितना ही प्यारा लग रहा है। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट बनाएंगे हम cement से। और ये मैं एक planter बना रही हूँ और ये मैं फ़र्स्ट टाइम फ्रेंड मैं फ़र्स्ट टाइम इसको बना रही हूँ। ये मुझे भी नहीं पता ही मैं बना पाऊँगी या नहीं। मैंने कुछ वीडियो में देखा है तो ये बिल्कुल आसान ही लगता था बनाने में, तो इसलिए मैंने इसको बनाने की सोची है।
और अगर ये मेरे से अच्छा बन गया तो आगे भी मैं इस टाइप के कुछ और भी अलग अलग तरह के planter लेकर आऊँगी। इसलिए मैं इसमें फ़र्स्ट टाइम मैं पहले एक ही बना रही हूँ। तो मैंने अपनी जो ये मेरी पुरानी टावल थी उसको मैंने गोल आकार में कट कर लिया है। और ये क्योंकि मैं ज़्यादा बड़ा planter नहीं बना रही हूँ, टिन के डब्बे पर मैं बना रही हूँ। और टिन के डब्बे को मैंने पन्नी से कवर कर लिया था और उसके ऊपर से मैं cement का घोल तैयार करके और उसमें अपनी टावल को भिगो करके टिन के डब्बे के ऊपर मैंने लगा लिया है। तो देखिए सूखने के बाद ये मेरा planter कुछ इस टाइप का दिख रहा है। और ये ज़्यादा हार्ड भी नहीं है और ज़्यादा पतला भी नहीं है, क्योंकि मेरे पास cement थोड़ा ही था तो ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग उतना ज़्यादा नहीं बन पाया। तो मैंने क्या किया है, मैंने फेविकोल का ये घोल तैयार किया है और इस फेविकोल के घोल को मैं cement के इस planter के ऊपर से अंदर बाहर से कर दूँगी, ताकि ये जो मैं इसके जो एजेस हैं या कहीं कोई थोड़ी बहुत कमी रह गई है, जैसे कहीं पर कोई कुछ सॉफ्ट बना हुआ तो सारा ये हार्ड हो जाएगा, क्योंकि planter का हार्ड होना बहुत ज़रूरी है। और फ्रेंड ये देखिए, ये स्ट्रॉन्ग हो गया है सूखने के बाद और ये बहुत ही अच्छा हो गया और इतना हार्ड हो गया कि आप इसमें ओरिजिनल प्लांट भी लगा सकते हैं। अब मैं इसको ब्लैक सॉरी वाइट कलर से पेंट कर लूँगी और वाइट कलर से पेंट करने के बाद मैं इस पर कोई दूसरा कलर नहीं करूँगी, क्योंकि मुझे ये पूरा वाइट में ही रखना था। और वाइट कलर कुछ ज़्यादा ही मुझे अच्छा भी लग रहा है, तो इसलिए मैंने ज़्यादातर अपने आज के DIYs white colour से ही किए हैं। तो ये वाइट कलर से कुछ पेंट होने के बाद मैंने इसको अंदर बाहर से पेंट कर लिया है। और अब हम नेक्स्ट बना लेते हैं। ये मेरे पास टिन का डब्बा वही है जो जिसको के ऊपर से मैंने cement वाला बनाया है। तो मैं हम क्या कर रहे हैं, इसके ऊपर मैं ये कार्डबोर्ड जो कि अंदर से जिग जैग आकार में निकलता है, ऊपर की परत मैंने इसकी उतार दी थी और अंदर वाले को मैं इसके ऊपर से लगा रही हूँ। और ये मैंने ग्लूगन की सहायता से इस पर चिपका लिया है। और इसके ऊपर से मैं ब्लैक कलर कर लूँगी, क्योंकि ये मुझे एक ऑर्गेनाइज़र बनाना है और मुझे इसको बिल्कुल सिंपल ही रखना है, इसमें मुझे और कुछ नहीं करना है। ये मैं सिर्फ ब्लैक कलर से ही इसको पेंट करूँगी। और ब्लैक कलर से पेंट करने के बाद थोड़ी सी मेरे पास गोल्डन कलर की लेस रखी हुई थी, तो इसके ऊपर मैं इसका लगा दूँगी। और ये मैं फेविकोल की सहायता से इस पर चिपकाऊँगी। तो मैंने इसके बराबर के साइज़ में इसको कट कर लिया है। और देखिए फ्रेंड, ये मैं नए ही ब्रांड का कोई फेविकोल लेकर के आई थी, ये मैंने फ़र्स्ट टाइम यूज़ किया है और मैं इसका रिव्यू आपको बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये अच्छा रहा तो मैं आगे भी इसी को ही यूज किया करूँगी। और लेस के ऊपर से मैंने ये फेविकोल लगा लिया है। और फेविकोल लगाने के बाद मैं इस लेस को इस कंटेनर के ऊपर से लगा दूंगी। तो देखिए मैंने इस तरह से ये कंटेनर के ऊपर से लगा ली है। और ये देखिए अब मेरे सारे planter सूख गए हैं और सूखने के बाद ये कुछ इस टाइप के दिख रहे हैं। अब आप मुझे ये बताइएगा कि आपको इन सारे प्लांट्स में कौन सा planter या ऑर्गेनाइज़र कौन सा सबसे प्यारा आपको लग रहा है। मुझे तो ये cement वाला सबसे प्यारा लग रहा है, क्योंकि मैंने ये फ़र्स्ट टाइम ये बनाया है और मैं इससे संतुष्ट हो गई हूँ। और आगे भी मैं इस तरह के नए नए कुछ आइडियाज़ लेकर आऊँगी जो कि cement क्राफ्ट पर आधारित होंगे। ये मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। आपका फेवरेट इनमें से कौन सा है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
और इस तरह से फ्रेंड हमारी सारी वीडियो का अब हम एंड करते हैं और सारे planter ऑर्गेनाइजर सब आपके सामने हैं। आपको कौन सा अच्छा लग रहा है मुझे बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.